इतिहास साक्षी है आपके कुशल नेत्रित्वका, असम के स्वास्थियक शेत्र की ख्रांती आपके मार्दर्शन का सीधा परिणाम है. देवियों और सर्जनों, असम के स्वास्थिय जगत के लिए आज का यह दिन इतिहासिक है. असम कैंसर केर फांदेशन के तत्वधान में कुल 17 कैंसर केंद्रों की परिकलपना है, जिसमें 7 कैंसर केंद्र पूरी तरीके से तयार है और 7 कैंसर केंद्रों की आधारशिला आज रखी जाएगी. मुझे यह कहते हुए अपार हर्श हो रहा है कि कुछ ही क्षणों पहले डिब्रुक और कैंसर केंद्र को आधर नियाप प्रधान मंत्री जी ने अपने करकमलों से राष्ट्र को समर्पित किया है अब आपके समक्ष प्रस्तुत है असम कैंसर के फाउंडेशन की परिकल्पना के ओपर एक आउडियो विज्वल प्रस्तुती माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी गरीब एवं मध्यों वर्ग को अफॉर्डबल और अच्सेबल हेल्थ के सिवा प्रधान करने के प्रती कटीबध रहे हैं आपके नेतरित्व में आयुष्मान भारत जन आरूग्य योजना, प्रधान मंत्री अभीम योजना, आयुष्मान भारत हेल्थ और विल्नेस सेंटर्स एवं हर जिले में मेडिकल कॉलिज स्थापित करने की योजनाओं से करोडों लोग लाभानवित हुए हैं प्रधान मंत्री महुदय के मार्क दर्शन से प्रेरित होकर असम ने Affordable Cancer Care पर एक ठोस पहल की है। आईए सुनते हैं असम की एक गौरव गाथा। से ज्यादा केस सालाना दर्ज किये जाते हैं। इस रोग के इलाज हेतु कई लोगों को दूर के बड़े शहरों में जाना पड़ता है। इसमें काफी खर्च बढ़ जाता है। और कई अन्य तरह की परिशानिया भी उठानी पड़ती है। इनका नाम आशा है। आशा यान से जाते हैं। टाटा ट्रस्ट की साथ मिलकर सन 2018 में असम कैंसर केर फाउंडेशन के परिवर्टनात्मक स्थापना समारों से असम में एक नया इतिहास रचा गया। असम कैंसर केर फाउंडेशन जोकी असम सरकार और टाटा ट्रस्ट की साजह पहल है के अंतरगत करीब 4000 कडोड की लागत पर असम में 17 आधुनिक कैंसर अस्पिताल आने वाले हैं। भारत में कैंसर केर अस्पितालों के नेटवर्क संबंधी यह सबसे बड़ा निवेश है। के साथ व्यापक कैंसर अस्पिताल है। तृतिय स्थर पर है रेडियेशन और कीमो थेरपी की सुविधाओं के साथ दे कैर अस्पिताल। इस कारेक्रम के प्रथम चरण में 10 अस्पिताल खोलने की योजना थी। जिसमें से 7 का उतघाटन आज होने वाला है। तीन और अस्प अस्पिताल विश्वस्तरिय आधूनिक सुविधाओं और उपकरणों से सुसर्जित है। सभी में सेंट्रिल एसी तथा डिजिटल रूप से सक्षम सेवाओं का प्रावधान है। यह सभी अस्पिताल गौहाटी स्थित डिजिटल नॉर्म सेंटर के जरिये एक दूसरे से जुड़े हुए हैं जिसमें हेल्प लाइन, टेली पेथालोजी, टेली रेडियोलोजी और वर्च्वल ट्यूमर बोर्ट फेसिलिटीज हैं। कैंसर की रोगथाम बहुत ज़रूरी है। इस दिशा में राजय सरकार एक बड़े स्थर पर पूरे राजय में कैंसर की स्क्रे जलाने और युवाओं को शिक्षित करने का भरसक प्रयास कर रही है। आशा अब खुश है, बिना यात्रा और आर्थिक बोज के उसे सर्वश्रेष्ट सुविधाएं घर के पास ही मिल रही है। अब वो अपनी बेटी का ध्यान रखते हुए अपना इलाज करवा रही और कैंसर के मरीजों की उमीदें अब असम में साकार हो रही है। को समर्पित करें। को समर्पित करेंगे माननिय प्रधान मंत्री जी। कि अधने को समर्पित करेंगे माननिय प्रधान प्रधान मैं प्रधान मैं प्रधान रही है। अब आदरानिया प्रधान मंतरी जी राश्र को समर्पित करने जा रहे हैं जोर हाट कैंसर केंद्र को अब कोकरा जार कैंसर केंद्र को राश्र को समर्पित करेंगे माननिया प्रधान मंतरी जी अब माननिया प्रधान मंतरी जी राश्र को समर्पित करने जा रहे हैं। लोखिंपूर कैंसर केंद्र को प्रधान रखेश्पूर कैंसर केंद्र को रहे हैं। राश्च को समर्पित करेंगे आधरणिय प्रधान मंत्री जी. अब मैं माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी से पुनह अनुरोत करूगी कि वेक्रब्या आभास्य रूप से धूबरी, गौालपरा, नौलबारी, नौगाउं, गोलाघात, हियोखागौर और तिनिसुक्या में स्थापित होने वाले कैंसर केंद्रों की आधारशिला रखें. मानु है मानु हरपाबे, जोदी है अकनोने भाबे, अकनी खहनु थुपीरे, भाभी भखने नखवाँ, हमनिया, मानु है मानु हर पावे असम के राजपाल श्री जगदिश मुखी जी असम के लोगप्रियो और उर्द्यावान मुख्यमंत्री श्री हमनता बिश्वा सर्मा जी केंद्रियम मंत्री मंडल में मेरे वरिश्ट सेयोगी सी सर्वानन सोनवाल जी स्री रामेश्वर तेली जी देश के विकास में अहम योगदान देने वाले स्री रतन टाटा जी असम सरकार में मंत्री स्री केशो महनता जी स्रीमान रंजन गोगाई जी स्री सांसद गान विद्धाय गान और मेरे प्यारे भाई और बहनों प्रठो मोटे मौईर रंगा अली भी हो आरो अशोमिया नौबो बर्खोष सुबेच्छा जोनाईस उत्सावा रुमंक के इस मौसम में असम के विकास की धारा को और गती देने का आजे जो भव्य समारो है उसमें मुझे भी आपके उस उमंग के साथ जुड़ने का आउसर मिला है आज इस अइतिहासी नगर से मैं असम्या गवरव असम के विकास में अपना योगदान देने वाली यहां की सभी महान संतानों का समरा करता हूँ और आदर पुर्वा उन सब को नमन करता हूँ साथियों भारत रत्ना बुपेन हचारीकाजी का गीत है बोहाग माठो एटी रूतू नौए नोहोए बोहाग एटी मां असोमिया जातिरी आयूश रेखा गोनो जियनो रेखा असम की जीमन रेखा को अमीट और प्रखर बनाने के लिए हम दिन रात आपकी सेवा करने का प्रयास करते रहते हैं इसी संकल्प के साथ बार बार आपके बीच आने का मुख मन करता है असम आज शान्ति के लिए विकास के लिए एक जूट होकर उत्सा से भरा हुआ है और मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही कार्वी अंगलोंग मैं देखा और मैं अनुभव कर रहा था क्या उमंग क्या उत्सा क्या सपने क्या संकल्प साथियों थोड़ी देर पहले मैंने डिबरुगर्ड में नए बने कैंसर अस्पताल और वहाँ बनी स्विधाओं को भी देखा आज यहां असम के साथ नए कैंसर अस्पतालों का लोकारपन किया गया है एक जमाना था साथ साल में एक अस्पताल खुल जाए तो भी बहुत बड़ा उत्सव माना जाता था आज वक्त बदल चुका है एक दिन में एक रहज में साथ अस्पताल खुल रहे हैं और मुझे बताया गया कि तीन और कैंसल अस्पताल आने वाले कुछ महिनों में तयार हो जाएंगे आपकी सेवा में इनके अलावा आज राज्य के साथ नए आदूनिक अस्पतालों का निर्मान कारिय भी प्रारम हो रहा है इन अस्पतालों से असम के अनेक जिलों में अब कैंसर के इलाज की सुवीदा और बड़ेगी अस्पताल आविशक तो है और सरकार बना भी रही है लेकिन मैं जरा कुछ उल्टी ही शुप कामना देना चाहता हूँ अस्पताल आपके चरणों में है लेकिन मैं नहीं चाहता हूँ कि असाम कोई लोगों के जिन्दगी में अस्पताल जाने का मुसीबत आ जाए मैं आप सब के स्वास्त की कामना करता हूँ आपके परिवार के किसी को भी अस्पताल जाना न पड़े और मुझे खुसी होगी कि हमारे सारे नए बनाए अस्पताल खाली ही रहे लेकिन अगर आवस्पता पड़ जाए कैंसर के मरीजों को असुविदा के खाना मौत से मुकामला करने की नौबत नहीं आनी चाहिए और इसलिए आपकी सेवा के लिए भी हम तयार रहेंगे भाईयो और बहनों असम में कैंसर के इलाज के लिए इतनी विश्त्रत इतनी व्यापक ववस्ता इसलिए अहम है क्योंकि यहां बहुत बड़ी संख्या में कैंसर डिटेक्ट होता रहा है असम ही नहीं नौर्थ इस्ट में कैंसर एक बहुत बड़ी समझ्या बन रहा है इससे सबसे अधिक प्रभावीत हमारे गरीब परिवार होते हैं गरीब भाई बैन होते हैं हमारे मद्दंबर के परिवार होते हैं कैंसर के इलाज के लिए कुछ साल पहले तक यहां के मरीजों को बड़े बड़े शहरों में जाना पड़ता था और इसके कारण एक बहुत बड़ा आर्थिक बोच गरीब और मिडल क्लास परिवारों पर पड़ता था गरीब और मिडल क्लास की परिशानी को दूर करने के लिए बीते 5-6 सालों से जो कदम यहां उठाये गए हैं उसके लिए मैं पूर्व मुख्यमंतरी सरवानन सोनवाल जी को और वर्तमान मुख्यमंतरी हेमनता जी और टाटा ट्रस को बहुत बहुत साधुवाद देता हूँ बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ असम कैंसर केर फांडेशन के रूप में कैंसर के सस्ते और प्रभावी इलाज का इतना बड़ा नेट्वर्क अब यहां तयार है यह मानवता की बहुत बड़ी सेवा है जाधियों असम सहीर पूरे नौर्टिस्ट में कैंसर की इस बहुत बड़ी चुनवती से निपटने के लिए केंद्र सरकार भी निरंतर कोशिश कर रही है राजदानी गुहाटी में भी कैंसर ट्रिक्मेंट से जुड़े इंफ्रास्ट्रक्टर को ससक्त किया जा रहा है इस साल के बजेट में नौर्टिस्ट के विकास के लिए पंद्रा सो करोड रुपी एक विशेस योजना पी एम डिवाइन में भी कैंसर के इलाज पर फोकस किया गया है इसके तहट कैंसर के इलाज के लिए एक डेडिकेटेड फैसिलिटी गुहाटी में तयार होगी भाईवार बैणो कैंसर जैसी गंबीर बिमारिया एक परिवार के रुप में और एक समाच के रुप में हमें भावनात्पक रुप से और आर्थिक रुप से कमजोर करती है इसलिए बिते साथ आठ साल से देश में स्वास्थ को लेकर बहुत बड़े और व्यापक रुप से काम किया जा रहा है हमारी सरकार ने साथ विश्वों पर या एक कह सकते हैं स्वास्थ के सबतरुशियों पर फोकस किया है पहली कोशिज यह है कि बिमारी की नौबती नहीं आए इसलिए प्रिवेंटिव हेल्ट केर पर हमारी सरकार ने बहुत जोड़ दिया है यह योग, फिटनेस, स्वच्छता ऐसे कई कारकम इसके लिए चल रहे हैं दूसरा, अगर बिमारी हो गई तो शुरुवात में ही पता चल जाए इसके लिए देशभर में नए ट्रेस्टिंग सेंटर बनाए जा रहे हैं तीसरा फोकस यह है कि लोगों को घर के पास ही प्रात्विक उप्चार की बहतर सुविदा हो इसके लिए प्राइमरी हिल्स सेंटरों को पूरे देश में वैलनेस सेंटर के रूप में एक नई ताकत के साथ उसका एक नेटवर्क आगे बढ़ाया जा रहा है चौथा प्रयास ए है कि गरीब को अच्छे से अच्छे स्पताल में मुप्त इलाज मिले इसके लिए आईश्मान भारत जैसी योजनाओं के तहर पांच लाख रुपिये तक का मुप्त इलाज आज भारत सरकार के तरप से दिया जा रहा है साथ योज हमारा पांचवा फोकस इस बात पर है कि अच्छे इलाज के लिए बड़े बड़े शहरोपन निर्भरता कम से कम हो इसके लिए हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्टर पर हमारी सरकार अभूत पुर्वन निवेश कर रही है हमने देखा है कि आजाजी के बाद से ही जितने भी अच्छे अस्पताल बने वो बड़े शहरों में बने थोड़ी सी भी तबियत बिगड़े तो बड़े शहर भागो यही होता रहा है लेकिन 2014 के बाद हमारी सरकार इस स्थिति को बदलने में जूटी हुई है साल 2014 से पहले देश में सिर्फ साथ एम्स थे इस में से भी एक दिल्ली वालों को छोड़ दें तो कहीं MBBS की पढ़ाई नहीं होती थी कहीं OPD नहीं लगती थी कुछ अधूरे बने पड़े थे हमने इन सभी को सुधारा और देश में 16 नए एम्स गोशित किये एम्स गोहाटी भी इनी में से एक है हमारी सरकार देश के हर जिले में एक मेडिकल कॉलेज जुरूर हो इस लक्ष पर काम कर रही है 2014 से पहले देश में 377 मेडिकल कॉलेज थी अब इनकी संग्या बढ़कर करीब करीब 600 तर 600 तक पहुंच रही है साथ को हमारी सरकार का छट्था फोकस इस बात पर भी है कि डॉक्टरों की संख्या को जादा से जादा बढ़ाया जाए बीते साथ साल में MBBS और PG के लिए 70,000 से जादा नई सीटे जुड़ी है 70,000 हमारी सरकार ने 5 लाग से जादा आयूस डॉक्टर्स को भी ऐलोपेथिक डॉक्टरों के बराबर माना है इससे भारप में डॉक्टर और मरीजों के बीच रेशियों में भी सुधार हुआ है हाली में सरकार ने एक और बड़ा फैसला लिया है सरकार ने तय किया है कि प्राइवेट मेडिकल कॉलेजों में 50 प्रतिसत सीटों पर उतनी ही फी ली जाएगी कि जितनी किसी सरकारी मेडिकल कॉलेज में ली जाती है इसका फाइदा हजारों नवजवानों को मिल रहा है देश को आधाती के बाद जितने डॉक्टर मिले हमारी सरकार के प्रयासों से अब उससे भी ज़्यादा डॉक्टर अगले दस वर्त में मिलने जा रहे हैं हमारी सरकार का सात्वा फोकस स्वास्त सेवाओं के डिजिटाइजेशन का है सरकार की कोशिज है कि इलाज के लंबी लंबी लाइनों से मुक्ति हो इलाज के नाम पर होने वाली दिक्कतों से मुक्ति मिले इसके लिए एक के बाद एक योजना ए लागू की गई है कोशिज यह है कि केंदर सरकार की योजनाओं का लाब पूरे देश के नागरिकों को देश में कहीं भी मिल सके इसके लिए कोई बंदिश नहीं होनी चाहिए यही One Nation World Health की भावना है इसी ने सो साल की सबसे बड़ी महामारी में भी देश को संबल दिया चुनोती से निपटने की ताकत दी साथ क्यों केंदर सरकार की योजनाओं देश में कैंसर के इलाज को सुलब और सस्ता बना रही है एक और महत्तपुन काम हमारी सरकार ने देड़े किया है गरीब का बेटा बेटी भी डॉक्टर क्यों न बन सके गाउं में रहने वारा बच्चा भी जिसको जिन्दगी में अंग्रेज में पढ़ाई का मोका नहीं मिला वो डॉक्टर क्यों न बन सके और इसलिए भारत सरकार उस दिशा में आगे बढ़ रही है कि जो अपनी मात्र भाषा में स्थानिय भाषा में मेडिकल एजुकेशन करना चाहते हैं उनके लिए भी सरकारे सुविदाये खड़ी करें ताकि गरीब का बच्चा भी डॉक्टर बन सके बीते वर्षों में कैंसर के अनेकों ऐसी जरुरी दवाएं हैं जी की कीमतें लगबग आदी हो गई है इससे हर साल कैंसर मरीजों के लगबग एक हजार करोड रुपिय बच रहे हैं प्रदान मंत्री जन अउसदी कैंद्रों के माद्यम से नव सो से जादा दवाएं सस्ते में उपलब्द हो जो दवाएं सो रुपिय में मिलती है वो दस रुपिया बिस रुपिय में मिल जाए इसका प्रबंद किया गया है इन में से अनोग दवाएं कैंसर के इलाज से भी जुड़ी हुई है इन सुविदाओं से भी मरीजों के सैंकडो करोड रुपिय बच रहे हैं किसी परिवार में बुजुर्ग माबाप हो डाइबिटिस जैसी बिमारी हो तो मद्यम बर्ग निम्न मद्यम परिवार का महने का हजार पंद्रा सो दो हजार रुपिय दवाई का खर्चा होता है जन उसजी केंद्र में वो खर्चा असी नब्बे सो रुपिय में पूरा हो जाता है ये चिंता हमने की है यही नहीं आईश्मान भारत योजना के तहर लाप पाने वालों में बहुत बड़ी संख्या में कैंसर के पेशन्स है जब ही योजना नहीं थी तो बहुत सारे गरीब परिवार कैंसर के इलासे ही बचते थे वो सोचते थे कि अगर मैं अस्पताल जाओं तो बेटे के लिए कर्ज करना पड़ेगा और इस कर्ज मेरे बच्चों को भुगतना पड़ेगा बूढे माबाप मरना पसंद करते थे लेकिन बच्चों पर बोज बनना पसंद नहीं करते थे अस्पताल नहीं जाते थे इलाज नहीं करवाते थे गरीब माबाप अगर इलाज के अभाव में मरें तो फिर हम किस काम के लिए विशे इस नुपते हमारी माता है बेने वो तो इलाजी नहीं करवाती थी वो देखती थी कि इलाज के लिए करज लेना पड़ता है गड़ और जमीन बेचने पड़ती है हमारी माता और बेन और बेटियों को इस चिंता से भी मुक्ति करने का भी काम हमारी सरकार ने किया भाई और बैनो आश्मान भारत योजना से सिर्फ मुप्ति लाज नहीं मिल रहा है बलकि कैंसर जैसी गंबीर बिमारियों को शुरुआत में ही डिटेक्ट करने में भी मदद मिल रही है असम सहीत पुरे देश में जो हेल्टन वेलनेस सेंटर खुल रहे हैं उनमें 15 करोड से अधिक साथियों की कैंसर से जुड़ी जाज हो चुकी है कैंसर की स्तिति में तो यह बहुत जरूरी है कि जल्द से जल्द बिमारी का पता चले इससे बिमारी को गंबीर बनने से रोका जा सकता है साथियों देश में मेडिकल इंफ्रसेक्टर को मजबूत करने का जो अभ्यान चल रहा है उसका लाब भी असम को मिल रहा है है मनताजी और उनकी टीम हर जिले में मेडिकल कॉलेज खोलने के राष्टिय संकल्ब के लिए प्रसंसनिये प्रयास कर रही है केंदर सरकार ने यह सुनिशित किया है कि आक्सिजन से लेकर वेंटिलेटर्स तक सारी सुविदाएं असाम में लगातार बढ़ती रहे क्रिटिकल केर इंफ्रस्ट्रक्टर असम में तेजी से जमिन पर उतरे इसके लिए असम सरकार ने बहतरीन काम करने की जिशा में अनेक कदम उठाए है भाई और बैनों कोरोना के संक्रमर्ण से देश और दुनिया लगाता लड़ रही है भारत में तिका करन अभियान का दाइरा बहुत बढ़ गया है अब तो बच्चों के लिए भी अनेक वैक्सिन एप्रू हो गई है प्रिकोशन डोट के लिए भी अनुमती दे दी गई है अब ये हम सभी का दाइट तो है कि समय पर खुद भी टिका लगवाएं और बच्चों को भी ये सुरक्षा कवज दें साथियों के इंद्रो और असम सरकार चाय बगानों में काम करने वाले लाखों परिवारों को बहतर जीवन देने के लिए पूरी इमानदारी से जुटी है मुप्तरासन से लेकर हर गर जल योजना के तहट जो भी सुविदाएं हैं असम सरकारों को तेजी से चाय बागानों तक पहुँचा रही है सिक्षा और रोजगार के अवसारों को बहतर बनाने के लिए भी लगातार कोशिश की जा रही है विकास के लाख से समाज का कोई भी व्यक्ति कोई भी परिवार न छुटे ये हमारा प्रयास है ये हमारा संकल्प है भागी और बहनों आज भारत में विकास की जीज़दारा को लेकर हम चल रहे हैं उसमें जनकल्नियार के दाइरे को हमने बहुत व्यापक कर दिया है पहले सर्फ कुछ सब्सीडी को ही जनकल्नियार से जोड़कर देखा जाता था इन्फ्रास्टकर के कनेक्टिविटी के प्रोजेश को वैलफेर से जोड़कर नहीं देखा जाता था जबकि बहतर कनेक्टिविटी के अभाव में जन सुविदाओं की डिलिवरी बहुत मुश्किल होती है पिछली सजी की उस असादा अवधारणा को पीछे छोड़कर अब देश आगे बढ़ रहा है आज आप देखते हैं कि असम के दूर सुदूर छेत्रों में सडके बन रही हैं ब्रह्म पुत्र पर पूल बन रहे हैं रेल नेटवर्क ससकत हो रहा है इन सबसे स्कूल, कॉलेज, अस्पताल जाना आसान हुआ है रोजी रोटी के अवसर खुल रहे हैं गरीब से गरीब को पैसे की बटत हो रही है आज गरीब से गरीब को मुबाइल फोन की सुविदा मिल रही है इंटरनेट से जोड़ा जा रहा है इससे उसे सरकार की हर सेवा प्राप्त करना आसान हुआ है बरस्ता चार से मुक्ती मिल रही है भाई और बैनों, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास की सोच के साथ हम असम और देश के विकास को गती देने में जुटे हैं हमारी कोशिज है कि असम की connectivity ससकत हो, यहां investment के नए अवसर बने, असम में निवेश के लिए अनेक संभावना हैं, इन संभावना को हमें अवसरों में बदलना है, चाय हो, आर्गनिक खेती हो, औल से जुड़े उद्योग हो, या फिर tourism, असम के विकास को हमें नई बुलंदी तक ले जाना है, साथियों, आज असम का मेरा व्यात्रा मेरे लिए बहुत यादगार है, एक तरफ मैं उन लोगों से मिलकर के आया हूं, जो बंबंदूप का रास्ता छोड़ करके, शांती की राह पर विकास की धारा में जुड़ना चाहते, और अभी मैं आप लोगों के पीट में हूं, जो बिमारी के कारण जिन्द की चुओ, मैं जूजना न पड़े, उनको इस सुख शांती की व्यवत्ता हो, और उसमें आप लोग आशिरवात देने आये हैं, बिहु अपने आप में सबसे बड़ा उमंग और उस्व का जवार, और आज हजारों माता बहनों मैं असम में बहुत सालों से आ रहा हूं, शाहिद ही कोई विहु ऐसा हो, जब मेरा उस समय आसाम का दोरा न हुआ हो, लेकिन आज मैंने इतनी बड़ी तादाद में, एक साथ माता और बहनों को विहु में जूमते हुए देखा, मैं इस प्यार के लिए, इस आसिरवात के लिए विशेश करके आशाम की माताओं बहनों को प्रणाम करता हूँ, उनका रिज़े से बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूँ, साथियों, एक बार फिर, स्रिमान रतन चाहता जी, खुद यहां पहुँचे, उनका नाता चाह से शुरू हुआ, और चाह तक विस्तृत हुआ है, और आज आपके उत्तम स्वास्त के लिए भी, वो हमारे साथ सरीक हुए है, मैं उनका भी स्वागत करते हुए, एक बार फिर, आप सभी को, यह अनेग नई सुविधाओं के लिए, बहुत-बहुत सुपकामनाई देता हूँ, बहुत-बहुत धन्यवाद, मेरे साथ पुरी ताकत से बोलिए, भारत माता की, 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 भारत-बहुत धन् कर दो खूराओ